इस Video में हम लोग जानने वाले हैं Binance Exchange में Google Authenticator ऐड कैसे करें और कैसे यूज़ करते हैं, वो आप लोग को सारा प्रोसेस इस Video में बताने वाला हूं। Video में पूरा बने रहिएगा। और जिन लोगों को Google Authenticator के बारे में पता नहीं है क्या है कैसे, उसके बारे में थोड़ा सा इन्फो मैं आपको दे देता हूँ। Google Authenticator Google company का एक प्रोडक्ट है या फिर ऐप कह लीजिए, जो कि टॉप लेवल का सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। जैसे कि हम लोग अगर Binance Exchange को लॉगिन करते हैं एप्लीकेशन में, या फिर कोई भी फंड हम किसी एक्सचेंज या फिर वॉलेट पे विड्रॉल करते हैं, उस टाइम हमको वहाँ पे ओटीपी डालना होता है, या तो ईमेल पे हमारा गया होता है या फिर हमारे मोबाइल नंबर पे गया होता है। लेकिन जो ओटीपी होता है वो थोड़ा लंबे टाइम के लिए होता है, पाँच या फिर दस मिनट तक वैलिड रहता है। बट जो Google Authenticator होता है भाई, वो लिमिटेड टाइम है, यानी कि आप ये कह लीजिए पंद्रह सेकेंड या फिर तीस सेकेंड तक वैलिड रहता है। उसके बाद फिर से एक नया जनरेट हो जाता है, वो ऑटोमेटिक जनरेट होता रहता है। तो इससे क्या होता है ना, कोई फ्रॉड होने या फिर स्कैम होने या फिर हमारे जैसे कि ओटीपी बाईपास बहुत सारा हो जाता है ना, तो उसमें होने का चांसेस बहुत ही कम होता है Google Authenticator ऐड करने से। मतलब सिक्योरिटी हमारे जो अकाउंट की होती है वो बढ़ जाती है, ठीक है। तो ये आप लोगों ने समझ लिया। बाकी हम लोग करते हैं कैसे कैसे क्या क्या प्रोसेस होता है वो समझ लेते हैं। अब सबसे पहले हमको क्या करना होगा, Google Authenticator ऐड करने के लिए अपना Binance Exchange ओपन कर लीजिएगा। हम जैसे अभी ओपन कर लिए हैं। उसके बाद फिर आपको सिंपल क्या करना है, ऊपर प्रोफाइल का ऑप्शन मिल जाएगा, प्रोफाइल पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद फिर यहाँ पे आपको एक सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिक्योरिटी पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको चार प्रकार का ऑप्शन मिल जाएगा। पहला फ़ोन मिल जाएगा, पासवर्ड, फिर ईमेल और यहाँ पे ऑथेंटिकेटर ऐप और यहाँ पे पास की और बायोमेट्रिक, ठीक है। बायोमेट्रिक मतलब हमारा जो अंगूठा होता है और पास की जो मतलब कि पासवर्ड होता है वो, ठीक है। तो ये रिकमेंड कर रहा है, बाकी इसको बाद में करेंगे। और Google Authenticator के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, तो ऑथेंटिकेटर ऐप जो है हमको यहाँ पे इस पर क्लिक करते हैं, ओके। अब यहाँ पे करने के बाद फिर हमको यहाँ पे नीचे इनेबल का ऑप्शन मिल जाएगा, तो हमको यहाँ पे इनेबल पे क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ पे बोल रहा है कि आपको एक कोड सेंड करना होगा और यहाँ पे हमारा जो ईमेल आईडी है उस ईमेल आईडी पे कोड जाएगा। हम यहाँ पे सेंड पे क्लिक कर लेते हैं, एक हमारा कोड जाएगा, उस कोड को यहाँ पे डाल लेते हैं। अब हमारे जीमेल आईडी पे एक ओटीपी आ चुका है, इस ओटीपी को हम यहाँ पे कॉपी करते हैं। उसके बाद फिर यहाँ पे हम डाल लेते हैं। उसके बाद फिर हमारा जो ये ओटीपी है वो वेरीफाई हो जाएगा। अब जैसा कि यहाँ पे दो तीन स्टेप आ चुके हैं, अब हम सारे स्टेप को फॉलो करेंगे। उसके बाद फिर हम जो Google Authenticator है उसे हम यहाँ पे अपने अकाउंट में ऐड करें। अब यहाँ पे आपको तीन प्रोसेस बताया गया है। पहली बात यहाँ पे है कि आपको यहाँ पे की मिल जाएगा, और हाँ ये जो की मिलेगा और जो क्यू आर कोड है ना, इसको आप लोग अच्छे से संभाल कर रखना, किसी के साथ शेयर नहीं करना। ये हमारा जो अभी समय विजिबल हो रहा है, बट यहाँ पे एडिटर जो मतलब कि Video जो एडिट करेगा वो यहाँ पे ब्लर कर देगा, तो ये आप लोग को नहीं दिखेगा, ठीक है। तो इसको आपको संभाल कर रखना है, ये आपका की है, इसको आपको मतलब किसी के साथ में शेयर नहीं करना है, तो फिर आपका गलत यूज हो जाएगा आपके अकाउंट का। उसका फिर दूसरे नंबर पे आपको Google Authenticator जो ऐप है वो आपको इंस्टॉल करना होगा प्ले स्टोर से। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे बाइंड करना होगा Binance के साथ में, ठीक है। तो यहाँ पे अपने को क्या करना, अब हम सबसे पहले क्या करेंगे कि हमको Google Authenticator जो ऐप है वो प्ले स्टोर से डाउनलोड, सिंपल कुछ इस टाइप से एप्लीकेशन रहेगा। ये एप्लीकेशन का जो लिंक होगा वो अपने telegram चैनल पे मैं दे दूंगा, तो वहाँ से आप लोग को दिक्कत नहीं होगा, नहीं तो फर्जी ऐप भी डाउनलोड आप लोग कर पाएंगे, ठीक है। तो आप लोग को ऐसा नहीं करना है। सबसे पहले आप लोग क्या करेगा, यहाँ पे ओपन का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ऐप ओपन करेंगे उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट में यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएगा, एक स्कैन ए क्यूआर कोड, दूसरा इंटर ए सेटअप की। तो दोनों माध्यम से कोई एक से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब इसमें पहले वाले में क्या है कि स्कैन ए क्यूआर कोड करेंगे ना, तो यहाँ पे आपके पास में दो फ़ोन होना चाहिए, एक में स्कैन करेंगे, एक में आपका क्यूआर कोड होना चाहिए। अगर दो फ़ोन है तो अच्छे से कर सकते हैं, या फिर बेस्ट तरीका है मेरे लिए, मैं यहाँ पे अपनाता हूँ ज़्यादा मात्रा में इंटर ए सेटअप की, जो कि पहले आपको मैंने दिखाया क्यूआर कोड और की दिखाया था ना, वो जो की है उसी की के माध्यम से आपका हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, इंटर ए सेटअप की, ओके, इस पर जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद फिर यहाँ पे आपको दो ऑप्शन आ जाएगा। पहला यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा अकाउंट और दूसरा यहाँ पे की। तो अकाउंट में क्या डालना है, अकाउंट में डालने को तो कुछ भी नाम डाल सकते हैं, लेकिन आपको सुविधा के लिए, पहचानने के लिए जिस एक्सचेंज का या फिर जिस ऐप का आप यहाँ पे की मतलब बनाना चाह रहे हैं उस का आपका यहाँ पे नाम डालना है। जैसे कि Binance का मैं कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे Binance लिख दूंगा, ठीक है। और दूसरे नंबर पे यहाँ पे हमको की जो डालना है वो हम Binance ऐप से की जो निकाल करके वो यहाँ पे सबमिट कर देना होगा और यहाँ पे ऐड का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना। अब जो की निकालेंगे वो कैसे निकालेंगे वो भी मैं बताता हूँ एक बार। अब जो की होगा ना, देखिए ये वाला जो की है, ठीक है, ये वाला जो की है, यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन आ रहा है ना, तो कॉपी पे जैसे क्लिक करेंगे ये जो की है वो यहाँ पे कॉपी हो जाएगा और इसी की को यहाँ से कॉपी करके आपको वहाँ पे डालना होगा। अब जैसे यहाँ पे आप लोग डाल लेंगे, डालने के बाद फिर नीचे ऐड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपका जो अकाउंट होगा वो सेटअप हो जाएगा। अभी जैसा कि हमारा जो Binance अकाउंट है Google Authenticator ऐप में ऐड हो चुका है। मैं दूसरे फ़ोन से दिखा रहा हूँ ताकि आप लोग को देख पाएँ, अच्छे से समझ पाएँ, क्योंकि इसका फ़ोन जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग होता है वो नहीं हो पाता है। ओके, अब यहाँ पे देख सकते हैं मेरा Binance अभी नाम मैंने लिखा था और यहाँ पे ओटीपी हमारा यहाँ पे आ रहा है और इसके बगल में एक टाइमर चल रहा है, ठीक है। ये टाइमर ऑटोमेटिक चलता रहता है जो कि पंद्रह या फिर तीस सेकेंड का होता है और ये ऑटोमेटिक जैसे ये पंद्रह सेकेंड हो जाएगा या फिर तीस सेकेंड हो जाएगा, ऑटोमेटिक जो कोड है वो चेंज हो जाएगा। तो यही आपको मैं समझा रहा था कि भाई ये टाइम फिक्स होता है, इतने टाइम के बाद में ऑटोमेटिक जो कोड होगा वो चेंज हो जाता है। जैसा कि अभी देख रहे हैं, जैसे ये टाइमिंग खत्म हो जाएगा ना, ये कोड ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगा। तो ये जो कोड होगा, इस कोड को जैसे हम कहीं पे डालने होंगे ना, जैसे टाइमिंग यहाँ पे स्टार्ट होता है, देखिए अभी ये कोड चेंज हो गया, ठीक है। अब जैसे कि हम अभी हमको कहीं यूज़ करना है तो जैसे ये थोड़ा सा टाइमिंग खत्म हुआ ना, तुरंत हमको कोड यहाँ से कॉपी करना होगा। ये टाइम जो खत्म होने से पहले ही हमको जहाँ पर सबमिट कर रहे हैं वहाँ पर सबमिट करना हो या फिर डालना होगा, तभी हमारा कोड वैलिड होगा, नहीं तो फिर दूसरा कोड जैसे जनरेट हो जाएगा, अगला वाला जो कोड होगा वो यहाँ पे निरस्त हो जाएगा, मतलब ये खत्म हो जाएगा। तो अभी हमको क्या करना है, अभी वेरीफाई करना होगा या फिर बाइंड करना होगा जा करके Binance में। तो यहाँ पे हम सिंपल क्या करेंगे, ये जो कोड है इसको यहाँ पे लिख लेंगे या फिर लिखेंगे क्या, मतलब कॉपी कर लेंगे या फिर एक एक अक्षर को देख करके हमको यहाँ पे क्या करना होगा कि यहाँ पे Binance में जाकर सबमिट करना होगा। सिंपल हम यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे कोड इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे यहाँ पे कॉपी हो जाएगा।
यहाँ पे हम लोग आएंगे और यहाँ पे आने के बाद में देखिए यहाँ पे ये सब कुछ है और नीचे आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद फिर यहाँ पे जो गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप का जो कोड है वो यहाँ पे पेस्ट करने के लिए बोल रहा है, तो फिर से मुझे देखना होगा, शायद चेंज हो गया होगा, तो फिर कोड को मैं डालता हूँ। उसके बाद फिर यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना होगा। अभी जैसा कि मैंने यहाँ पे सबमिट कर दिया है और यहाँ पे गूगल ऑथेंटिकेटर इस टाइप से यहाँ पे आ चुका है। तो हम सिंपल क्या करते हैं, इस टाइप से यहाँ पे देखिए यहाँ पे वेरीफाई मतलब यहाँ पे हो चुका है, मतलब यहाँ पे ऐड हो चुका है, ओके। और यहाँ पे बोला है सात जुलाई 2023 को यहाँ पे ऐड हो चुका है, एडेड, ठीक है। अब यहाँ पे सिंपल अगर बैक करते हैं तो यहाँ पे देखिए हमारा जो निशान है वो यहाँ पे सही का निशान यहाँ पे आ चुका है। अभी बात करते हैं कि, कि यूज़ कैसे करते हैं या फिर कैसे यूज़ होगा, और वो भी हम आपको करके दिखाते हैं। सिंपल से मैं विड्रॉल करके दिखाता हूँ कैसे कैसे होगा। तो सिंपल हमको क्या करना होगा, वॉलेट पे आना होगा और एक्सपोर्ट पे हम यहाँ पे आ जाते हैं। उसके बाद कोई भी करेंसी हम यहाँ पे डिपॉजिट सॉरी विड्रॉल करने वाले हैं तो हम सुई टोकन को ले लेते हैं, इसमें कम फीस पे काम हो जाएगा और कम टोकन में भी होगा। तो मैं विड्रॉल पे मैं क्लिक करा और यहाँ पे सेंड भी crypto नेटवर्क। उसके बाद फिर आपको सुई नेटवर्क ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पे एक टोकन मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। उसके बाद फिर यहाँ पे एड्रेस डालना होगा। तो मैं क्या करता हूँ, सुई वॉलेट से एड्रेस निकाल लेता हूँ। सिंपल यहाँ पे एड्रेस पे टाइप किया, ये कॉपी हो गया और यहाँ पे मैं कॉपी एक बार दोबारा से कर लेता हूँ। उसके बाद फिर यहाँ पे कॉपी हो गया। उसके बाद फिर हमको यहाँ पे ऊपर एड्रेस डाल देना होगा। मैंने यहाँ पे एड्रेस डाल दिया। सिंपल से आपको विड्रॉल पे क्लिक करना होगा। जो फीस कटेगा वो तो आपको कटेगा ही, तो मैं करके सिर्फ दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे मैंने कंफर्म पे क्लिक कर दिया। अभी जैसा कि यहाँ पे दो प्रकार के यहाँ पे सिक्योरिटी बता रहा है वेरीफाई करना, पहला ईमेल और दूसरा यहाँ पे गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ईमेल पे क्लिक करके कर लेते हैं वेरीफाई ईमेल, मतलब कि ओटीपी जाएगा ईमेल पे और यहाँ पे डालना होगा। अब जैसा कि यहाँ पे हमारा ईमेल वेरीफाई हो गया है, उसके बाद फिर हमको यहाँ पे गूगल ऑथेंटिकेटर वाला करना होगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमने कोड वहाँ पे हम हमारा था ना, वही कोड यहाँ पे डालना होगा गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप से। तो हम क्या करेंगे, सिंपल हम जाएंगे गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप में, यहाँ पे हम जाते हैं और यहाँ पे जाने के बाद में हमको जो कोड होगा वो यहाँ पे कॉपी करना होगा। टाइमर के हिसाब से देख लीजिएगा, टाइमर जैसे ही स्टार्ट होता है तुरंत उसी समय कॉपी करना है और यहाँ पे सिंपल आकर पेस्ट कर देना है। यहाँ पे हमारा गूगल ऑथेंटिकेटर हो गया है। उसके बाद हमारा वेरीफाई भी हो गया और यहाँ पे व्यू हिस्ट्री पे क्लिक करके देख सकते हैं हमारा पे जो प्रोसेसिंग में यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पे कुछ टाइम में विड्रॉल भी यहाँ से हो जाएगा। अभी पूरा प्रोसेस आप लोगों को मैंने पूरा बता दिया है कैसे कैसे करना है। उम्मीद है आप सभी जानकारी को आपने अच्छे से देखा होगा, समझा होगा और आपको हर एक बात क्लियर तरीके से समझ में आई होगी। लेकिन फिर भी आपके मन में कोई भी अभी सवाल है, सुझाव है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, बता सकते हैं। मुझे खुशी होती है आपके प्रश्नों का उत्तर देने में, तो आप लोग बेहिचक पूछिएगा। और इससे पहले आपने गूगल ऑथेंटिकेटर को यूज़ किया था या फिर नहीं किया था, ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और Video कैसा लगा वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं यार एक नई Video साथ में, तब तक के लिए आप लोग देखते रहें, सीखते रहें। धन्यवाद।